फ्रांस के साथ साथ पूरी दुनिया को दहलाने वाले हमलों की वजह से 13 नवंबर को याद किया जाता है। फ्रांस की राजधानी Paris में Islamic State के आतंकियों ने एक के बाद एक छह जगहों पर कुछ ही मिनटों में हमले किए, जिसमें 130 लोगों की जान चली गई, 350 से ज्यादा घायल हो गए। हमलों के बाद फ्रांस में इमरजेंसी लगा दी गई। आतंकियों ने bar, restaurant, stadium, concert hall कुछ नहीं छोड़ा था। सात आतंकियों ने आत्मघाती हमले किए थे। पहला हमला रात नौ बजकर बीस मिनट पर एक फुटबॉल स्टेडियम के बाहर हुआ था। जिस वक्त ये हमला हुआ था उस वक्त Germany और फ्रांस के बीच मैच चल रहा था। वहां तब के राष्ट्रपति फ्रैंकोइस होलैंड भी मौजूद थे। सबसे खतरनाक हमला बेटेकला concert hall में हुआ था। 1500 सीटों वाला ये concert hall पूरा भरा हुआ था। तभी तीन आतंकी अंदर घुस आए और ताबड़तोड़ गोलियां चलानी शुरू कर दी। सबसे ज्यादा नवासी मौतें इसी हमले में हुई थी। इस हमले में आतंकियों ने वैसी ही रणनीति अपनाई थी जैसी रणनीति 26 नवंबर 2008 को मुंबई हमले में अपनाई गई थी। मुंबई में भी आतंकियों ने ताज होटल में जाकर ताबड़तोड़ गोलीबारी शुरू कर दी थी। Paris में ऐसे ही हमले तीन जगहों पर हुए थे। इन हमलों की एक वजह इसी साल यानी 2015 में जनवरी में चार्ली हेब्दो मैगजीन में छपे पैगंबर मोहम्मद के विवादित कार्टून को भी माना गया था। Paris में हुए ये हमले मार्च 2004 में स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हुए हमले के बाद सबसे भयानक थे। 11 मार्च 2004 को मैड्रिड की ट्रेनों में हुए बम धमाकों में एक सौ इक्यानवे लोगों की जान गई थी और 1800 लोग घायल हुए थे। सो, इस तरह से हमने इस बेहद छोटे से वीडियो में 2015 में Paris में हुए आतंकी हमले के बारे में जाना। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.